आज हम झटपट बनने वाली पराठा की रेसिपी लेकर आया है। आधा कप मैदा, आधा कप सूजी, आधा कप गेहूँ का आटा, तीनों को मिक्स कर लिए हैं। उसमें हम नमक, गाजर, प्याज, धनिया पत्ती, हरी मिर्च और थोड़ी सी हल्दी पाउडर सबको डाल के घोल तैयार कर लिए हैं। बहुत पतला घोल नहीं तैयार करना है, गाढ़ा घोल तैयार कर लिए हैं। अब इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। उसके बाद चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। तवा पे घी को डालें, उसमें थोड़ा थोड़ा बैटर को डाल दे, इस तरह से फैला ले। आप मेरे वीडियो को लास्ट तक देखिए, लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट भी करें और इस तरह का पराठा ज़रूर ट्राई करें। इसमें ना आटा गूँथने का झंझट है ना और कुछ। जो बच्चे अकेले हॉस्टल में रहते हैं या अकेले जॉब कर रहे हैं, वो रोटी नहीं बना के खा सकते हैं, वो बच्चा इस पौष्टिक नाश्ता को बना के खा सकते हैं। ना अलग से सब्जी बनाने का झंझट ना और कुछ, बस सबको काटे, एक साथ घोल तैयार करें और झटपट बना लें। ये कोई भी बना सकते हैं, छोटे बड़े कोई भी बच्चे। तो चलिए एक बार आप ट्राई कीजिए इस पराठा को और इन्जॉय करें किसी भी चटनी के साथ या अचार के साथ।